हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल windows classes में। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे और अपने एग्जाम की तैयारी बहुत ही अच्छे से कर रहे होंगे। दोस्तों अब आपके एग्जाम के लिए समय नहीं बचा हुआ है, तो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आंसर लगाएं। आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान के टॉप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर, जो अनेक परीक्षाओं में बार बार पूछे गए हैं, आगे भी पूछे जाने की पूरी संभावना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन, इस राज्य के निम्नलिखित नेता में से कौन कभी स्पीकर या विधानसभा अध्यक्ष नहीं रहे? बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। ऑप्शन देखिए, A Prem Prakash Pandey, B Pandit Ravishankar Shukla, C Pandit Rajendra Prasad Shukla या फिर डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो कौन सा ऑप्शन सही है दोस्तों? सही ऑप्शन सोचने के लिए आपको मिलेगा पाँच सेकेंड का समय। समय शुरू होता है अब। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी पंडित रविशंकर शुक्ल। पंडित रविशंकर शुक्ल कभी भी स्पीकर या विधानसभा अध्यक्ष नहीं रहे। ठीक है दोस्तों, ये आपको याद रखना है। अदर ऑप्शन को भी डिस्कस कर लेते हैं। सी ऑप्शन देखिए, पंडित राजेंद्र प्रसाद शुक्ल, ये प्रथम विधानसभा अध्यक्ष थे और एक क्वेश्चन बन चुका है दोस्तों, आगे भी बनने की पूरी संभावना है। ठीक है, ए ऑप्शन को देखिए, प्रेम प्रकाश पांडे, ये सेकंड विधानसभा अध्यक्ष थे। ठीक है दोस्तों, तो आपको पूरे सीक्वेंस में याद रखना है, कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इस क्वेश्चन में बस इतना ही। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी छत्तीसगढ़ की नदियां तथा उनके किनारे बसे नगर सुमेलित नहीं है? ये भी क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है दोस्तों। इस प्रकार के क्वेश्चन में आपको लास्ट सेंटेंस को ध्यान देना होता है। यहाँ पे क्या दिया गया है? सुमेलित नहीं है। ऑप्शन देखिए, ए शिवनाथ नदी दुर्ग, बी दूध नदी कांकेर, सी महानदी राजिम या फिर डी सबरी नदी रायगढ़। एक तरफ आपको शहर के नाम दिए गए हैं दोस्तों और एक तरफ नदी के नाम दिए गए हैं, तो इनमें से कौन सा ऑप्शन सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, सबरी नदी रायगढ़। ये ऑप्शन सुमेलित नहीं है। बाकी जो तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं दोस्तों, तीनों ऑप्शन सुमेलित हैं और इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबरी नदी के किनारे कौन सा शहर बसा है ये आप लोग को कमेंट करना है। वीडियो पसंद आ रही है दोस्तों तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में सहकारी आंदोलन के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? किसको जाना जाता है दोस्तों? ऑप्शन देखिए, A Khubchand Bandhe, B Mahatma Gandhi, C Pandit Sundarlal Sharma या फिर डी ठाकुर प्यारेलाल सिंह। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा?
जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, ठाकुर प्यारेलाल सिंह। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको ध्यान देना है, एक क्वेश्चन आधुनिक इतिहास का क्वेश्चन है और इतिहास से संबंधित हमने सेपरेट वीडियो अपलोड किए हैं, जिसमें हमने प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और आधुनिक इतिहास सभी से हमने जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं सभी को हमने डिस्कस किए हैं और साथ ही साथ हमने ई बुक भी पब्लिश किए हैं 450 प्लस क्वेश्चन का। अगर आपने वीडियो नहीं देखे हैं तो ऊपर आई बटन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अधिकारी इस राज्य का संवैधानिक प्रमुख है? कौन सा है दोस्तों? ऑप्शन देखिए, ए राज्यपाल, बी महाधिवक्ता, सी मुख्य न्यायाधीश या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, राज्यपाल। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, इस प्रकार के सिमिलर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ पे संवैधानिक पूछा गया है, वास्तविक भी पूछा जा सकता है और कानूनी भी पूछा जा सकता है। ठीक है दोस्तों, इस सभी क्वेश्चन को हम आगे के वीडियो में कवर करा देंगे। अगला क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में नियुक्त प्रथम ब्रिटिश अधीक्षक कौन था? कौन था साथियों? ऑप्शन देखिए, A captain Neill, B colonel Agnew, C captain Smith या फिर डी कैप्टन एडमन। तो प्रथम ब्रिटिश अधीक्षक कौन था दोस्तों? जल्दी से अपना आंसर दीजिए। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा D captain Edmund. Next question, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी छत्तीसगढ़ के अभ्यारण्य एवं जिले सुमेलित हैं? इससे पहले हमने प्रीवियस क्वेश्चन में देखे थे सुमेलित नहीं है पूछा गया था, यहाँ पे सुमेलित है पूछा गया है। ठीक है, ऑप्शन देखिए, ए गोमर्डा अभ्यारण्य रायगढ़, बी भैरमगढ़ बलरामपुर, सी बादलखोल धमतरी या फिर डी तोमर पिगला कवर्धा। एक तरफ जिले के नाम दिए गए हैं दोस्तों और एक तरफ अभ्यारण्य के नाम दिए गए हैं, तो इनमें से कौन सा ऑप्शन सुमेलित है? जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए गोमर्डा अभ्यारण्य रायगढ़। अभ्यारण्य और राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित मैंने सेपरेट वीडियो अपलोड किए हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो ऊपर आई बटन में लिंक मिल जाएगा या नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ के महासमुंद जिले के निम्नांकित किस शहर की हेनसोंग ने 7वीं शताब्दी में यात्रा की? कौन से शहर है दोस्तों? ऑप्शन देखिए, A Sirpur, B Raigarh, C Kabirdham या फिर डी अंबिकापुर। जल्दी से अपना आंसर टिक करें।
जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए, सिरपुर। आपको याद रखना है दोस्तों, सिरपुर के साथ ही साथ मल्हार की भी यात्रा की थी। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन, पंडित सुंदरलाल शर्मा ने कौन से मंदिर में हरिजनों को प्रवेश दिलाया? कौन से मंदिर है दोस्तों? ऑप्शन देखिए, ए लक्ष्मण मंदिर, बी महामाया मंदिर, सी राजीव लोचन मंदिर या फिर डी कंदरिया महादेव मंदिर। तो इनमें से कौन सा ऑप्शन आपको सही लगता है? जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी राजीव लोचन मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन, दंतेवाड़ा जिले के विभाजन से बना नया जिला बीजापुर अस्तित्व में आया, कब आया दोस्तों? ऑप्शन देखिए, ए 2006 को, बी 2007 को, सी 2012 को या फिर डी 2013 को। तो जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी 2007 को। कौन सा डेट है दोस्तों ये आप लोग को डिटेल से कमेंट करना है। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से किस नाम से इस राज्य की जनजातियों में अपहरण विवाह को पुकारा जाता है? क्या नाम से दोस्तों? ऑप्शन देखिए, ए ढुकू, बी गुरावट, सी लमसेना या फिर डी पैसोतुर। जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, पैसोतुर। अगला क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में निम्नलिखित में से किस स्थान पर जल विद्युत परियोजना नहीं है? कौन सा स्थान है दोस्तों? ऑप्शन देखिए, ए दुधवा, बी गंगरेल, सी हसदेव बांगो या फिर डी पैरी सिकासार।
बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, इसका आंसर आप लोग को डिटेल से कमेंट बॉक्स में देना है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन है या डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, आपका कमेंट का हमें इंतजार रहेगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, जब तक खुश रहे, दूसरों को भी खुश रखें। जय हिंद।